नमस्कार, Prabhasakshi के शंख ध्वनि कार्यक्रम में आप सभी का स्वागत है।
हिंदू धर्म में शुक्रवार का दिन धन की देवी मां लक्ष्मी को अर्पित है। मां लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए शुक्रवार का दिन विशेष होता है। इस दिन मां लक्ष्मी की पूजा-अर्चना की जाती है। वहीं शुक्रवार को मां लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए कई तरह के उपाय भी किए जाते हैं, जिससे मां लक्ष्मी की कृपा घर में धन-धान्य का भंडार लगा देती है और जीवन में सुख-समृद्धि का आगमन होने लगता है। ऐसे में अगर आपके जीवन में भी धन-दौलत या फिर सुख-समृद्धि का अभाव है तो शुक्रवार को आप भी यह उपाय जरूर करके देखें। मां लक्ष्मी आपको इन उपाय करने के बाद इतना धन देगी कि आप संभालते संभालते थक जाओगे। शुक्रवार के उपाय। अगर आप भी आर्थिक तंगी से परेशान हैं तो आपको शुक्रवार के व्रत करने चाहिए और मां लक्ष्मी की विधि विधान से पूजा करनी चाहिए। माता लक्ष्मी को शुक्रवार के दिन खीर का भोग लगाएं। इसके बाद उस खीर को सात छोटी-छोटी कन्याओं में बांट दें। शुक्रवार को यह उपाय करने से मां लक्ष्मी की विशेष कृपा प्राप्त होती है। इक्कीस शुक्रवार ऐसा करने से धन आगमन के मार्ग खुलने लगते हैं। प्रतिदिन शाम को तुलसी के पास शुद्ध घी का दीपक जलाना चाहिए। ऐसा करने से आप पर मां लक्ष्मी की कृपा बरसती है। शुक्रवार के दिन इस उपाय को करने से घर में धन का आगमन भी होता है। शुक्रवार की शाम को घर के मुख्य द्वार के दोनों तरफ कुमकुम और हल्दी से स्वास्तिक बनाना चाहिए। इससे मां लक्ष्मी का घर में आगमन होता है और सकारात्मक ऊर्जा बनी रहती है। इस उपाय को करने से आर्थिक स्थिति में भी सुधार होता है। धार्मिक मान्यता के अनुसार जिस घर में सूर्योदय के बाद और दोपहर ढलने से पहले झाड़ू लगाई जाती है, ऐसे घर में मां लक्ष्मी वास करती हैं, क्योंकि मां लक्ष्मी को साफ सफाई बेहद पसंद है। शुक्रवार को विशेष तौर पर आप अपने घर को साफ रखें। हमेशा घर की महिलाओं व बड़े बुजुर्गों का सम्मान करें। जिस घर में ऐसा होता है उस घर में मां लक्ष्मी का वास होता है। ऐसे घर में सुख समृद्धि और ऐश्वर्य हमेशा रहते हैं और आर्थिक तंगी का उन लोगों को सामना कभी नहीं करना पड़ता।
आज के लिए इतना ही। अगले शंख ध्वनि के लिए जुड़े रहें Prabhasakshi के साथ।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।